Hello everyone, welcome to my channel. So friends, आज हम macro photography extension tube से कैसे करेंगे ये आज मैं आप लोगों को बताऊंगी, जो कि मैंने अपने खुद के लिए मैंने ऑर्डर किए थे और ये दो दिन पहले ही मुझे डिलीवर हो गया था और मैंने इससे फ़ोटो खींचा और मैं इससे बहुत ज़्यादा खुश हूँ। इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों से भी शेयर करती हूँ, क्योंकि अगर आप लोग भी मेरी तरह macro लेंस अगर इस वक्त ख़रीदने के जैसा स्थिति में नहीं है तो ये बहुत ही चीप प्राइस में मिलता है और इसमें भी इसका जो रिज़ल्ट है वो आपको एक macro फ़ोटो मतलब लेंस की तरह ही आपको मिलेगा। तो इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ ये मैं शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों को थोड़ा सा हेल्प हो। तो macro photography करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। एक जो है आप लेंस को रिवर्स घुमा के इसके लिए एक एडजस्टर मिलता है, आप उसे लगा के अपने लेंस को रिवर्स में आप लगा के आप macro photography कर सकते हैं। दूसरा जो है फ़िल्टर आता है, बहुत सारा चीप प्राइस का भी होता है, महंगा भी होता है। अगर आप किसी कंपनी का लेगा लेंगे तो उसमें एक लेंस की तरह वो महंगा मिलता है, उसका भी इस्तेमाल करके आप macro photography कर सकते हैं। और जो तीसरा है वो है ये एक्सटेंशन, इसका इस्तेमाल करके भी आप macro photography कर सकते हैं। और जो नंबर वन जो है वो तो लेंस ही है, macro लेंस। लेकिन macro लेंस लेना सबके बस की बात नहीं होता है, जैसे कि मेरे अभी फ़िलहाल नहीं है, तो इसीलिए मैंने इसे परचेज़ किया है। तो आज हम extension tube के बारे में बात करेंगे। तो ये जो extension tube है ये इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिकल है, यानी कि आपके लेंस और आपके कैमरे के साथ ये जो है कनेक्ट रखता है। तो इस तरह का जो लेंस है, ट्यूब है, वो थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट है, वो पंद्रह सौ सोलह सौ तक जा सकता है। अब ये डिपेंड करता है कि ऑनलाइन कौन कितना बेच रहा है और ऑफलाइन भी आपको मार्केट में कौन कितना बेच रहा है, इस तरह से डिपेंड करता है। और कंपनी जो जिस तरह से बनाता है उसमें भी थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो ये जो इलेक्ट्रिक कनेक्टेड होता है ये थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट होता है और आपको सेम चीज़ जो मिलेगा वो इलेक्ट्रिक नहीं है, वो पूरा मैनुअल का है, तो वो आपको थाउजेंड रुपीज़ से कम भी मिल जाता है। तो
तो ये देख सकते हैं, ये दिखने में बिल्कुल एक लेंस की तरह ही है और इसका वेट जो है ये ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड ग्राम ही होगा इसका वेट। तो इसमें एक अच्छी बात यह है कि ये तीनों अलग-अलग पार्ट में आता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये थर्टी वन एम एम का है पहला, फिर दूसरा है ट्वेंटी वन एम एम का है, फिर थर्टीन एम एम का है। यानी कि आप चाहे तो तीनों को एक साथ लगा सकते हैं या फिर एक एक करके भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, और ये इसका जो पूरा बॉडी है ये प्लास्टिक से बना हुआ है, बहुत ही अच्छा।
मजबूत प्लास्टिक से बना हुआ है इसका पूरा बॉडी। और सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी जो कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे जो फंक्शन यहाँ पे दिया हो गया है, बस यही है ताकि लेंस और कैमरे के साथ ये कनेक्ट हो पाए, इसलिए ये दिया गया है। बाकी इसका पूरा प्लास्टिक। इसमें कोई ग्लासेस लगा हुआ नहीं है, यानी कि आपके पिक्चर क्वालिटी में कोई भी फ़र्क नहीं आने वाला है, क्योंकि आप अपने लेंस से जैसे फ़ोटो लेंगे वो वैसा ही आएगा।
अगर हम अठारह पचपन या 50mm lens से अगर हम macro photography करते हैं तो उसमें ज़्यादा अच्छा मतलब अच्छा उसमें रिज़ल्ट नहीं आता है, क्योंकि इसके लिए macro photography करने के लिए हमें सब्जेक्ट के पास जाना होता है और हर लेंस का एक खुद अपना फोकल लेंथ होता है, उससे आगे हम नहीं जा पाते, क्योंकि अगर हम उससे आगे जाएंगे तो सब्जेक्ट जो है वो ब्लर हो जाता है, उसमें सब्जेक्ट क्लियर नहीं आता है। तो इसीलिए हमें macro photography करने के लिए हमें सब्जेक्ट के पास जाना होता है, जो कि एक macro लेंस में ही आ, होता है, ज़्यादा से ज़्यादा फोकल लेंथ के हम सब्जेक्ट के पास जा पाए। और अगर ऐसा नहीं है तो हम अपना किट लेंस या 50mm lens को आ, हम कैमरा और लेंस के बीच में ये एक्सटेंशन जो है वो लगा के हम सब्जेक्ट के और थोड़ा पास जा सकते हैं, क्योंकि बीच में एक गैप हो जाता है, लेंस थोड़ा सा आगे चला जाता है और कैमरा, इसीलिए थोड़ा सा बीच का जो गैप है उसमें एक एक्सटेंशन अगर हम लगाएंगे तो हम और थोड़ा सा सब्जेक्ट के पास जा पाएंगे और हमारा जो macro photography है वो अच्छे से हो पाएगा। अगर आप तीनों एक्सटेंशन एक साथ यूज़ कर रहे हैं, तीनों एक साथ यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती नहीं है, अगर आप कर रहे हैं तो मैं आपसे रिकमेंड करूंगी कि आप ट्राइपॉड का इस्तेमाल करें, क्योंकि तीनों एक साथ करने पर जो फोकल फोकस होता है वो इतना ज़्यादा नैरो हो जाता है कि स्टेबल नहीं रह पाता है। तो इसलिए ट्राइपॉड का यूज़ कीजिए, इससे क्या होगा, पिक्चर क्वालिटी बहुत ही अच्छा निखर के आएगा। तो बस इतना ही था। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कोई भी प्रश्न है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिएगा। Thank you.